आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ DigiLocker के बारे में। DigiLocker एक सरकारी एप्लीकेशन है जिसमें आपको जो है जितने भी सरकारी डॉक्यूमेंट होते हैं सभी आप यहाँ पे download कर सकते हैं, उसे रख सकते हैं। और अगर बाई चांस अगर आप कहीं जाते हैं बाहर और आप जो है जैसे कि आरसी हो गया, उसके बाद यहाँ पे कोई ज़रूरी डॉक्यूमेंट हो गया, अगर आपको पुलिस पकड़ लेती है तो आप DigiLocker से download करके रख के उसके बाद आप उसे दिखा सकते हैं। ये पूरी तरीके से वैलिड है और सरकार ये आदेश देती है कि आप DigiLocker में आप अपना सभी प्रकार के डॉक्यूमेंट जो है download करके रख सकते हैं। किसी भी परिस्थिति में अगर आप फंस जाते हैं तो अगर आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप DigiLocker की मदद से उपयोग करके आप जो download किए हैं उसे ही आप दिखा के जो है यहाँ पे आप छूट सकते हैं। तो चलिए मैं आपको कंप्लीट जानकारी देता हूँ कि कैसे DigiLocker में आपको अकाउंट बनाना है, किस तरीके से आपको किसी भी दस्तावेज को download करना है। और यहाँ पे एक जीबी फ्री दिया जाता है। प्ले स्टोर से DigiLocker का एप्लीकेशन यहाँ पे आपको download करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे download कर चुके हैं, तो यहाँ पे हम जो है ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारा, यहाँ पे देखिए Aadhar card का आप download कर सकते हैं। अकाउंट पे हम क्लिक करेंगे अकाउंट बनाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है अकाउंट बनाना होगा क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करके। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद फुल नाम यहाँ पे आप टाइप करेंगे, उस डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे देंगे, उसके बाद आप जेंडर देंगे, उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर देंगे, उसके बाद ये सिक्स डिजिट का आप सिक्योरिटी के लिए पिन देंगे। तो उसके बाद आपको ईमेल आईडी देना पड़ेगा, उसके बाद आधार नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा, उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है।
बटन पे क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे इंटर करना है, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सबमिट बटन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसेस हो रहा है। तो यहाँ पे आपका DigiLocker का अकाउंट यहाँ पे आपका बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरा DigiLocker का जो है यहाँ पे अकाउंट बन गया है। पहले यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन आता था, अब यहाँ पे ब्राउज़र का ऑप्शन आता है। उसके बाद यहाँ पे इशू डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे इस जगह तो कोई भी अभी डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेव नहीं है, download नहीं है। तो चलिए मैं आपको Aadhar card download करके दिखाता हूँ DigiLocker से। आप यहाँ पे जितने भी सरकारी दस्तावेज हैं सभी आप यहाँ पे download कर सकते हैं और देख भी सकते हैं। पे जैसे मार्कशीट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आरसी हो गया, ये सब आप यहाँ पे download कर सकते हैं। तो कैसे किया जाता है ये सब download, तो सबसे पहले मैं आपको Aadhar card download करके दिखाता हूँ। तो चलिए यहाँ पे आधार वाले ऑप्शन पे यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद Aadhar card पे हम क्लिक करेंगे, उसके बाद ओके पे हम क्लिक करेंगे। download करने के लिए U I D has sent an O T P, यानी कि जो आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक है उसी में एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। ये देखिए मेरा प्रोसेस यहाँ पे हो रहा है।
प्रोसेस होने के बाद यहाँ पे देखिए Aadhar card, तो यहाँ पे चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देखिए मेरा जो है डाउनलोड हो चुका है। इसी तरीके से आप जो है Aadhar card download कर सकते हैं। तो चलिए हम फिर यहाँ पे हम देखिए Aadhar card पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए मेरा Aadhar card यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे डाउनलोड हो गया। सरकारी काम में इसे उपयोग में ला सकते हैं। ये पूरी तरीके से लीगली है और सरकार का ये मान्य है, सरकार का ये कह, ये कहना है। Pan card भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से पैन वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना Pan card का नंबर, उसके बाद जो Pan card में नाम है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हैं।
गेट डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक कर देंगे।
क्लिक करने के बाद प्रोसेसिंग होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पैन वेरिफिकेशन रिकॉर्ड भी यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे चलिए हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए मेरा पैन वेरिफिकेशन जो है, जैसे ही आप यहाँ पे स्कैन करेंगे मेरा पूरा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। उसके साथ साथ पैन नंबर भी आ चुका है, उसके बाद नाम भी आ चुका है। हम अगर एप्लीकेशन को बंद कर देते हैं, फिर से ओपन करेंगे, जो भी आप डॉक्यूमेंट सेव किए हैं तो यहाँ पे इशू डॉक्यूमेंट के ऊपर पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद पैन वेरिफिकेशन रिकॉर्ड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा ये डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। तो आप इसी तरीके से DigiLocker का उपयोग करके आप जो है किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या सुझाव आपके मन में रह जाता है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।